Hello guys, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे baingan ka bharta. यहाँ लिया मैंने एक बैंगन, इसमें चारों तरफ से कट लगा लेंगे। और सभी साइड को चेक करेंगे, इसमें कीड़ा तो नहीं है, और लहसुन की कलियां इसमें डाल देंगे। अब इस पर अच्छे से तेल लगा लेंगे। अब इसे गैस पर भुनने के लिए रख देंगे। साइड से पलट पलट कर अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए बैंगन भुन चुका है और इसे ठंडा कर लेंगे और अब इसका छिलका निकाल लेंगे। और अब इसे हम ऊपर से पानी से धो लेंगे और इसे या तो मैशर से मैश कर लेंगे या इस तरह से बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। और जो लहसुन जो लहसुन की कलियां हमने बीच में डाली थी उन्हें अलग कर लेंगे। लहसुन की कलियों को हम प्याज के साथ चॉप कर लेंगे। तड़का लगाने के लिए लेंगे मस्टर्ड ऑयल। ऑयल गरम हो चुका है। अब यहाँ डालेंगे जीरा। जीरा भुन चुका है और अब यहाँ डालेंगे तेज पत्ता, साबुत लाल मिर्च, बारीक कटे प्याज और लहसुन, हरी मिर्च। अब प्याज को हल्का ब्राउन कर लेंगे। प्याज ब्राउन हो चुके हैं। अब ये डालेंगे लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला। मसालों को अच्छे से भून लेंगे। और अब यह डालेंगे चॉप टमाटर। और अब यह डालेंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार। अच्छे से मिलाएंगे और ढककर टमाटर के गलने तक हम इसे पका लेंगे। चेक करके देखते हैं।
टमाटर अच्छे से गल गए हैं और मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। और अब यहाँ डालेंगे बैंगन, चॉप्ड बैंगन और अच्छे से मिलाएंगे। और लो टू मीडियम फ्लेम पर 20 मिनट के लिए हम इसे बीच-बीच में चलाते हुए पका लेंगे। baingan ka bharta बनकर तैयार है। अब इसे एक अलग बर्तन में निकालेंगे, ऊपर से डालेंगे धनिया पत्ती। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।